सचार जी पित्र पक्ष में इस साल सुरे ग्रहन भी लगने वाला है, चंद ग्रहन भी लगने वाला है, भारत में इसका क्या प्रभाव रहेगा है और कब-कब ये दोनों लग रहे हैं? पित्रिपक्ष का सुरुवात जो है ग्रहन के साथ होने जा रहा है 18 सितंबर से पित्रिपक्ष भी प्रारंब है और 18 सितंबर से ही प्रतिपता का स्राध के साथ पित्रिपक्ष प्रारंब होगा ग्रहन के साथ प्रारंब हो रहा है यह जो है पित्रिपक्ष अत्यंत सुभधायक नहीं है क्योंकि ग्रहन से प्रारंब हो रहा है अब 18 सितंबर को जो ग्रहन लग रहा है 18 सितंबर को शंद्र ग्रहन यानि प्रातहकाल शंद्रास्त के समय ग्रहन लगेगा जो की भारत में द्रिश्य नहीं है इसका प्रभाव भ पर पढ़ने वाला नहीं है लेकिन ग्रहन जो है वह लगा है पित्रिपक्ष के समय इसलिए प्रतिपदा के स्राध करने वालों को जब तक ग्रहन समाप्त नहीं होता है तब तक स्राध प्रारंब नो करें ग्रहन का समय जो है मोक्षकाल जब हो जाए तो तब ही पित्रिप्रक प्रारम्ब करें जो भी करना हो तो 18 सितंबर को शंद्र ग्रहन कंकणा कृती लग रहा है जो भारत में द्रिश्य नहीं है और पित्रिपक्ष का जो अंत होगा वहाँ दो अक्टूबर को होगा दो अक्टूबर अमावस्यात थी उस दिन भी कंकणा कृती सुर्जग्रहन है वहाँ भारत से धूर अमेरिका से धूर शमुद्री छेत्र में लगने जा रहा है जिसका प्रभाव भारत पर नहीं पड़े अबने गा लेकिन एक पछ में दो ग्रहन सुर्जग्रहन भी और चंद्र ग्रहन भी लग रहा है इससे ग्रहन का जो है फल Half्यग्थियों के उपर पड़ेगा क्योंकि की एक पछ में दो ग्रहन देश के लिए और मनुस्यों के लिए अच्छा प्रभाव नहीं है